ये है गाइस 2024 की all new Maruti Suzuki Dzire ZXi CNG variant. आज मैं इसका फुली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो आज हम बात करेंगे इस कार के न्यू फीचर्स के बारे में, साथ ही में प्राइस बढ़ने के बाद इस कार की ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start this review, special thanks to Maruti Suzuki Arena. अगर आपको मारुति सुजुकी का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start this review. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस कार के की से। की के ऊपर यहाँ पर आपको सुजुकी का लोगो मिलता है। की के ऊपर lock unlock and boot open के बटन से, तो सिंपल सी इसकी की है। स्टार्ट करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस कार का साइड लुक चेकआउट कर लो तो कुछ इस टाइप का इसका साइड लुक है। फ्रंट लुक की बात की जाए तो कुछ ऐसा इस कार का फ्रंट लुक है। स्टार्ट करते हैं इस कार के फ्रंट से। तो फ्रंट में व्हाइट कलर के साथ इस कार का बोनेट है, तो कुछ ऐसा इसका लुक है। हेडलाइट की बात की जाए तो फ्रंट में आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है। नाइट के अंदर इसकी विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। इंडिकेटर्स की बात की जाए तो हेलोजन बल्ब के साथ इसके इंडिकेटर्स है, तो कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं। स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट लुक से। तो सुजुकी का लोगो आपको क्रोम फिनिशिंग के साथ मिलता है। साइड में थोड़ा बहुत क्रोम का यूज किया है। मैट ब्लैक कलर के साथ इस कार की ग्रिल है, जो कि इसका लुक जो दोस्तों देखने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। फुल्ली हेलोजन बल्ब के साथ इसके फॉग लैम्प से, इसके भी साइड में क्रोम का यूज किया है, जो कि देखने के लिए इस कार को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है। बाकी बीच में लगी गई हमारी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। मैट ब्लैक कलर के साथ इसके वाइपर से, तो कुछ ऐसा इसका लुक है। फ्रंट में इसका बड़ा सा विंडशील्ड है। स्टार्ट करते हैं इस कार के साइड लुक से। तो कुछ इस टाइप का इसका साइड लुक है। 185 बाई 65 आर फिफ्टीन के रेडियल ट्यूबलेस टायर मिलते हैं with 15 inch of silver colour alloy wheels. Alloys के ऊपर सुजुकी का लोगो है। सस्पेंशन की अगर हम बात करें तो इसके फ्रंट में आपको मैकफर्सन स्ट्रट सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। खराब रास्तों के ऊपर आपको बहुत ही अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। अभी हम बात करते हैं इसके ब्रेकिंग के बारे में। तो फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स का सेटअप मिलता है और इसके रेयर में आपको ड्रम ब्रेक्स का सेटअप मिलता है। तो बहुत ही अच्छी खासी इसकी ब्रेकिंग है। स्टार्ट करते हैं इसके साइड से। तो बॉडी कलर इसके ओआरवीएम से, इसके साइड में आपको इंडिकेटर्स मिलते हैं। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल इसके ओआरवीएम से। बाकी ये है इस कार के ABC pillars, glossy black finishing के साथ इसके डोर वाइजर से। एक बार आप इसका लुक देख लो। डोर्स के साइड में थोड़ा बहुत क्रोम का यूज किया है। यहाँ पर आपको मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है। बॉडी कलर इसके डोर हैंडल से। बाकी ये इसका रिक्वेस्ट सेंसर है। साइड में आपको ड्यूअल टोन कलर की मोल्डिंग मिलती है, जो कि एक एक्सेसरीज का पार्ट है। सस्पेंशन की अगर हम बात करें तो इसके रेयर में आपको टॉर्जन बीम सस्पेंशन का सेटअप मिलता है, तो काफी हद तक कंफर्टेबल इसके सस्पेंशन है।
साइड में इसका पेट्रोल का फ्यूल कैप है, जो कि ये कार ई ट्वेंटी पेट्रोल को सपोर्ट करती है और ये इसके सीएनजी का फ्यूल कैप है। स्टार्ट करते हैं इस कार के रियर लुक से तो कुछ इस टाइप का इसका रियर लुक है। क्रोम के फिनिशिंग के साथ सुजुकी का लोगो है। बाकी यहाँ पर इसका क्रोम का एलिमेंट है, जो कि देखने के लिए इस कार को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है। यहाँ पर क्रोम ट्रीटमेंट के साथ डिजायर की ब्रांडिंग है। इसके रेयर में आपको कॉम्बिनेशनल एलईडी टेललाइट का सेटअप मिलता है और ये है इसके हेलोजन इंडिकेटर्स। साइड में रिवर्स लाइट है। बाकी बीच में लगेगी हमारी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। सेफ्टी की बात की जाए तो इसके रेयर में आपको टोटल चार पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। सेफ्टी के लिए दोनों साइड में इसके रिफ्लेक्टर्स है। अपोजिट साइड की लुक की बात की जाए तो अपोजिट साइड से इस कार का सेम ही लुक है। स्टार्ट करते हैं रेयर से तो रेयर में इस कार का डिफॉगर है। इसके ऊपर सीएनजी की ब्रांडिंग है। यह है इस कार की LED high mount stop light. अभी हम बात करते हैं इस कार के बूट स्पेस के बारे में। तो यह है इस कार का सीएनजी का टैंक, जो कि 55 लीटर्स का है। बूट स्पेस की बात की जाए तो काफी हद तक अच्छा खासा इसके अंदर आपको बूट स्पेस मिलता है। बाकी नीचे इसका स्पेयर व्हील है। स्टार्ट करते हैं इस कार के Interior से। तो कुछ इस टाइप के इस कार के डोर पैनल से। यह है इस कार के स्पीकर्स और यहाँ पर आपको मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है, जो कि एक हार्ड प्लास्टिक है। सिल्वर कलर के साथ इसके डोर लीवर से। बाकी लॉक अनलॉक के बटन्स। यहाँ पर आपको वुडन टेक्सचर की फिनिशिंग मिलती है। यह है इसके ओवरवेम्स के controls, child safety lock, lock unlock के बटन्स एंड चारों पावर विंडोज के बटन्स है। यहाँ पर इसका थोड़ा बहुत स्पेस है और यहाँ पर आपको बीच कलर की फिनिशिंग मिलती है। यह है इसका बॉटल होल्डर और यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत स्पेस मिलता है। यह वाला पार्ट आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। साइड में इसके स्पीकर से इसके अंदर आपको टोटल चार स्पीकर्स मिलते हैं। अभी हम बात करते हैं इस कार के Interior के बारे में। तो यह है इसके AC vents, engine start stop button और यहाँ पर ये हार्ड प्लास्टिक है। नीचे में फ्यूल चेंज का button, traction control on off button और हेडलाइट लेवलर है। यहाँ से इसका फ्यूल कैप ओपन हो जाएगा और यहाँ से इसका बूट ओपन हो जाएगा। सीट्स की बात की जाए तो बीच कलर के साथ इसकी फैब्रिक सीट्स है, जो कि यार इसकी कुशनिंग जो है दोस्तों बहुत ही अच्छी है। तो काफ़ी कंफर्टेबल इसकी सीट है और एडजस्टेबल इसके हेडरेस्ट है। यहाँ से आप इसके हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसको फॉरवर्ड बैकवर्ड भी कर सकते हैं। मैट ब्लैक कलर के साथ इसके कारपेट से और यह है इसके थ्री पेडल्स। यहाँ से आप इसके बोनेट को ओपन कर सकते हैं। बीच प्लस ब्लैक कलर के साथ इस कार का ओवरऑल Interior है। टिल्ट एडजस्टेबल इसकी स्टेयरिंग है। यहाँ पर थोड़ा बहुत वुडन टेक्सचर का यूज किया है।
बीच में सुजुकी का लोगो है और साइड में क्रोम की फिनिशिंग है। यहाँ पर इसके म्यूजिक कंट्रोल के बटन है और यहाँ पर सिल्वर कलर की फिनिशिंग है। Call receive, decline and voice command के बटन से। यहाँ पर हेडलाइट के कंट्रोल से और यहाँ पर वाइपर्स के कंट्रोल से। अभी हम बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में। तो जैसे इस बटन को मैं प्रेस करता हूँ तो वैसे इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल जो है वो ऑन हो जाएगा। इंडिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको ब्रेक वार्निंग लाइट, बाकी low fuel indicator, steering warning light, traction control on off की इंडिकेशन है। फुल्ली एनालॉग के साथ इसका स्पीडोमीटर है एंड एनालॉग के साथ इसका आरपीएम मीटर है। Check engine light, low battery indicator, नीचे में ऑयल इंडिकेटर, साइड में इंजन टेम्परेचर की इंडिकेशन है। बीच में इसकी छोटी सी एमआईडी है जिसके लेफ्ट साइड में पेट्रोल का फ्यूल गेज है और राइट साइड में सीएनजी का फ्यूल गेज है। ऊपर में आउटसाइड टेम्परेचर, नीचे में टाइम क्लॉक और यहाँ पर इसका ट्रिप मीटर है। और भी फीचर्स की बात की जाए तो इसको प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको odometer, trip A, trip B, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स है। साथ ही में राइट साइड लीवर को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको real time mileage indicator, average fuel economy and range कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पर थोड़ा बहुत हार्ड प्लास्टिक का यूज किया है। बड़ा सा इस कार का डैशबोर्ड है। यहाँ पर इसके दो एसी वेंट्स है, साइड में सिल्वर कलर की फिनिशिंग है। बीच में पार्किंग लाइट का बटन है जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर थोड़ा बहुत वुडन टेक्सचर का यूज किया है। इसके अंदर आपको 7 इंच टच स्क्रीन डिस्प्ले का सेटअप मिलता है। कुछ इस टाइप से जो है ऑन होता है। ऊपर में रेडियो एंड टाइम क्लॉक है। यहाँ पर आप अपने डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि H A and pair device यहाँ पर आप देख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर आपको रेडियो मिलता है। ऊपर में time clock and date and year की इंफॉर्मेशन है। मीडिया के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको F M, A M, Bluetooth, U S B and aux के कंट्रोल से फोन के अंदर यहाँ पर आपको call and S M S alerts मिलते हैं। यहाँ पर आप कॉलिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर ट्यूनर की सेटिंग्स है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पर डिस्प्ले की सेटिंग्स है। इसके ब्राइटनेस को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर इसका डे एंड नाइट मोड है। डेट, टाइम एंड ईयर को यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। व्हीकल अलर्ट से इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हो। काफ़ी सारी इसके अंदर अलर्ट्स है, तो काफ़ी सारी इसके अंदर आपको सेटिंग्स मिलती है। सिक्योरिटी के अंदर इसके पिन को आप सेट कर सकते हैं। सिस्टम इंफॉर्मेशन को आप देख सकते हैं। बाकी ओपन सोर्स लाइसेंस है। फैक्ट्री डाटा रीसेट के ऑप्शन है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बाकी यहाँ पर इसके ऑडियो सेटिंग्स है, इनको आप कम ज़्यादा कर सकते हो।
कनेक्टिविटी के अंदर आपको smart play studio, Android Auto and Apple CarPlay भी मिलता है। साथ ही में यहाँ पर इसकी फ़ोन सेटिंग्स है, तो काफ़ी सारे इसके अंदर फीचर्स है। नीचे में इसके ऑटोमेटिक एसी कंट्रोल से यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। ऊपर में इसका छोटा सा डिस्प्ले है। नीचे में ट्वेल्व वाट का charging port and USB aux port है। यहाँ पर इसका थोड़ा बहुत स्पेस है और यहाँ पर इसके दो कप होल्डर्स है। Five speed manual gear box setup के साथ एक कार आती है। साइड में सिल्वर कलर की फिनिशिंग है और यहाँ पर भी सिल्वर कलर की फिनिशिंग है। ये है इसका हैंड ब्रेक जिसके ऊपर क्रोम की टिप है। यहाँ पर भी इसका थोड़ा बहुत स्पेस है। ऊपर में इसका टिकट होल्डर है। यह है इसके day and night adjustable IRVMs। ऊपर में इसकी छोटी सी रूफ लाइट है और यहाँ पर इसका सनवाइजर है जिसके अंदर वैनिटी मिरर एंड एयरबैग की ब्रांडिंग है। ऑटो फोल्डेबल इसके ग्रैब हैंडल से। यहाँ पर इसके AC vents and wooden texture की फिनिशिंग है। नीचे में इसका ग्लव बॉक्स है जिसके अंदर आपको थोड़ा बहुत स्पेस मिलता है। क्रोम ट्रीटमेंट के साथ इसके डोर लीवर से। बाकी यहाँ पर इसका थोड़ा बहुत स्पेस एंड पावर विंडोज के बटन से। यहाँ पर भी वुडन टेक्सचर की फिनिशिंग है एंड साइड में स्पीकर से। और यहाँ पर इसका बॉटल होल्डर है। सिटिंग पोजीशन की बात की जाए तो यहाँ पर आप अपने पैर वगैरह आराम से रख सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली। स्टार्ट करते हैं इसके रियर Interior से। तो यहाँ पर भी मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग, क्रोम ट्रीटमेंट के साथ इसके डोर लीवर्स, पावर विंडोज के बटन्स एंड यहाँ पर इसका थोड़ा बहुत स्पेस है एंड यहाँ पर इसका बॉटल होल्डर और स्पीकर से। तो यह था इस कार का रियर का डोर पैनल। अभी हम बात करते हैं इसके रियर सीट्स के बारे में। एडजस्टेबल इसके रियर के हेडरेस्ट है। साइड में इसके ऑटो फोल्डेबल ग्रैब हैंडल से एंड ऊपर में इसकी रूफ लाइट है। यह है इसके रियर के एसी वेंट्स। बाकी यहाँ पर भी आपको 12 वाट का चार्जिंग पोर्ट मिलता है एंड यहाँ पर इसका थोड़ा बहुत स्पेस है। लेग रूम की बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है। यह है इसके रियर के आर्मरेस्ट जिसके अंदर आपको दो कप होल्डर्स मिलते हैं। तो जैसा मैंने कहा कि एडजस्टेबल इसके रियर के हेडरेस्ट है। फ्यूल टैंक की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 37 लीटर्स का पेट्रोल का फ्यूल टैंक मिलता है। अभी से यह कार ई ट्वेंटी फ्यूल को सपोर्ट करती है। सीएनजी के टैंक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 55 लीटर्स का सीएनजी का टैंक मिलता है। यहाँ से आप इसके सीएनजी को फिलअप कर सकते हैं।
अभी हम बात करते हैं इस कार के इंजन के बारे में। इसके अंदर आपको Q twelve N one one nine seven C C dual jet four cylinder four valve petrol plus C N G O B two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है seventy six point forty three B H P की पावर और 98.3 एन एम तक का टॉर्क। तो काफ़ी अच्छी खासी इसके अंदर आपको पावर मिलती है। बाकी ये इसकी बैटरी। तो गाइज इस कार के सारे फीचर्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। माइलेज की बात की जाए तो ये कार आपको 31.12 किलोमीटर पर केजी तक का सीएनजी के अंदर माइलेज देगी। टॉप स्पीड की बात की जाए तो ये कार आपको 155 kmph तक की टॉप स्पीड देगी। इसके बेसिक बॉडी डायमेंशन एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। नाइन लाख सेवन थाउजेंड इसकी एक शोरूम प्राइस है और ten lakh thirty two thousand इसकी ऑन रोड प्राइस है। तो गाइस बस यही थी वीडियो, मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून।